मेरे सवाल है, अब जिनकी फितरत बीजेपी में डॉक्यूमेंट टेम्पर करके करने वाले, वो जवाब ना दे मुझे, मोदी जी खुद दें और कहे तो बहस करने के लिए मैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे तैयार हूं। ये फेक डॉक्यूमेंट करते हैं, आपको पता है सबको कि जब डिग्री वाली बात आई तो एक बीजेपी के नेता ने ऐसी आपको दिखा दी कि डिग्री तो है, पर किसी ने फिर अच्छे जर्नलिस्ट ने जो मोडिया नहीं थे, डरे नहीं थे, उन्होंने एक एनालिसिस करके दिया कि भाई ये डिग्री जिस फॉन्ट्स में है वो फॉन्ट्स उस जमाने में थे नहीं, तो ये डिग्री उस फॉन्ट्स में कैसे बनी। उसके बाद ये दिखाना उन्होंने बंद कर दिया क्योंकि वो फेक डॉक्यूमेंट था। जैसे मैंने कहा कि ये डॉक्यूमेंट आप गूगल में डाल के देखो कि इस नंबर का डॉक्यूमेंट क्या खुलता है, कुछ और खुलेगा आपको। तो वो नहीं, मोदी जी खुद जवाब दें कि आपने अपने आप को पिछड़ी जाति कहा कौन से लिस्ट में, आप तो मोदी हो। गुजरात में जो घांची होते हैं वो लिखते हैं मोदी घांची, गुजरात में तेली होते वो लिखते हैं मोदी तेली, अपने सरनेम में ही लिखते हैं मोदी घांची, मोदी तेली, मोड घांची, मोड वणिक, अगर नहीं है उसमें तो मोड वणिक लगते हैं। Simple Modi means, simple Modi means जो पूर्णेश मोदी ने कहा कि हम मोदी समाज से हैं, हम गुजरात के वणिक समाज से हैं, सुपर अपर कास्ट हैं, और इन्होंने ये भी कहा उस ट्रस्ट के साथ साथ, मैं आपको ये भी बता देता हूं कि जब उन्होंने पूर्णेश मोदी जी ने कोर्ट के अंदर जब बोल रहे थे तो ये भी बोले कि किसी भी गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट में कहीं पर भी इसका जिक्र नहीं है, that Purnesh Modi has said. अगर इतना झूठ क्यों? अगर आप रियल में, आप सही में सबसे बड़े पिछड़ा हो, तो कहते हैं ना कोई ऐसी कास्ट है ही नहीं, पर उन्होंने कहा सबसे बड़ा OBC मैं हूं। अब मैंने कहीं कोई सी नोटिफिकेशन में देखा नहीं कि कोई अलग से फिर सबसे बड़ा होता है। माने ये ना घांची है, ना तेली है, ना किसी लिस्ट में है, ये मोदी है। पूर्णेश मोदी जी ने खुद स्वीकार किया कि हम गुजरात में मोदी जो है वो व्यापार करने वाली कम्युनिटी में है, वो सुपर रिच में जो माने जाते हैं उसमें वो लोग हैं, और यहां पर देश में लोगों को गुमराह करने की बात कर रहे हैं। तो मेरे मोदी जी से कुछ सवाल है। पहला सवाल, कि बंबई के उस मोदी समाज ने आपको जब सीएम बने और कहा कि फ्रॉम अवर मोदी समाज, जो कि बड़े व्यापारी और सुपर रिच है, उनमें से पहला मुख्यमंत्री बना है, उसके मैगजीन में आपके इश्तिहार और फोटो छपे, आपने क्यों नहीं कहा उस वक्त कि भूल जाओ भैया, मैं तो पिछड़ा हूं, मैं घांची हूं, मैं तेली हूं, मैं OBC हूं, कुछ नहीं कहा। अगर आप घांची थे तो आपके सरनेम के पीछे मोदी घांची आना चाहिए। अगर आप तेली हो तो गुजरात में सब लिखते हैं मोदी घांची लिखते हैं, मोट घांची लिखते हैं, मोट तेली लिखते हैं। सिंपल मोदी में व्यापारी कम्युनिटी जो पूर्णेश मोदी ने कहा वो, तो आप इसका खुलासा करें। मेरा दूसरा प्रश्न है, अगर आप कहते हो कि आपके चट्टे बट्टे कहते हैं वो तो मुख्यमंत्री बने उससे पहले इन तीन जातियों की अंदर आ गए थे सब, तो ये डॉक्यूमेंट आपके मुख्यमंत्री बनने के बाद फर्स्ट जनवरी 2002 में क्यों निकला और इसमें कहीं पर भी मोदी नहीं है, कहीं पर मोदी नहीं है, तो इस नोटिफिकेशन भी आपको कैसे लागू होता है आप बताइए। थर्ड, पूर्णेश मोदी सूरत कोर्ट में केस दर्ज करते हैं और वो कहते हैं कि गुजरात में मैं मोदी समाज से हूं और हमारे मोदी समाज ट्रस्ट में हम घांची, तेली इसमें से किसी को नहीं मेंबर बनाते हैं। इससे ज्यादा और प्रूफ क्या चाहिए आपको? इसका मतलब साफ हुआ कि आप उन जातियों में हो ही नहीं जिसका नोटिफिकेशन में जिक्र है। चौथा मेरा सवाल है कि अगर आप पिछड़ी जाति से हो तो आप गोलवलकर जी की वो सोच का विरोध क्यों नहीं करते हो? RSS के गुरु गोलवलकर जी ने कहा था, इवन रिकॉग्नाइजिंग एससीज और STs thinking it is a bridge to jealous and conflict. He said reservation for SCs and STs would make them slaves with the lure of money. उसके बाद मोहन भागवत जी ने भी एक स्टेटमेंट किया था, फिर वो यू टर्न कर गए थे। मैं मोदी जी को कहता हूं कि आप गोलवलकर जी की ये बात जो थी कि SC-ST को रिजर्वेशन नहीं देना चाहिए, इससे एक जलसी पैदा होगी, उससे सहमत हो या नहीं? 1978 में कर्पूरी ठाकुर जी जब 26% का रिजर्वेशन लाए, तब जनसंघ ने कर्पूरी ठाकुर जी का और इन रिजर्वेशन का विरोध किया था। आप उस विचारधारा से आपका आज मत क्या है? माय अनदर क्वेश्चन, 1981 में श्री माधव सिंह सोलंकी गुजरात के मुख्यमंत्री थे और 21 प्रतिशत रिजर्वेशन आया OBC का। उस वक्त पे एबीपी और BJP ने एजिटेशन किया था, विरोध किया था, जेल में भी गए थे। तो आप इसमें सहमत हो या नहीं? और आखिरी सवाल, आप भी उसमें शामिल थे। मोदी जी, जब मंडल और कमंडल की लड़ाई हुई, देश में OBC के आरक्षण की बात का अगर विरोध किसी ने किया तो मंडल का विरोध करने वाला कमंडल यानी कि भारतीय जनता पार्टी थी। इसको आप क्यों भूल रहे हो? तो राहुल गांधी जी ने जो कहा वो सरासर सही है कि ना ये घांची है, ना तेली, ना पिछड़ी जाति से है, ना इसकी सरनेम में कहीं पर मो, मोदी के बाद कुछ नहीं है। और पूर्णेश मोदी ने राहुल जी के खिलाफ किए केस में एक क्रिस्टल क्लियर हो गया है कि मोदी सिर्फ लिखा, इसका मतलब वो व्यापारी है, सुपर अपर कास्ट है और इससे पिछड़ों से कोई लेना देना नहीं है। इवन अपने ट्रस्ट में वो घांची तेली ऐसे को मेंबर भी नहीं बनाते हैं। ये ऑन रिकॉर्ड, कोर्ट के रिकॉर्ड में आया और एक्सेप्टेड फैक्ट है। ये मैं चीजें आपके सामने रखी हैं।